Gangtok पहाड़ी की ऊंचाइयों पर बसा हुआ एक ऐसा शहर जो अगर हकीकत में भी देखें तो एक सपने जैसा दिखता है। यहाँ का प्राकृतिक नज़ारा अपनी खूबसूरती को अपने शब्दों में खुद बयां करता है। Welcome back दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं गैंगटॉक की, कि हम गैंगटॉक दिल्ली से कैसे पहुँच सकते हैं और गैंगटॉक में वहाँ कौन-कौन सी जगहें घूम सकते हैं और किस तरह से वहाँ घूमना इजी है। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि हम चाइना बॉर्डर पे कैसे जा सकते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं हम गैंगटॉक कैसे पहुँच सकते हैं। तो यहाँ का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन आपका सिलीगुड़ी होगा जो कि वेस्ट बंगाल में है, और नियरेस्ट एयरपोर्ट आपका बागडोगरा होगा जो कि वेस्ट बंगाल में है। दोनों ही जगह दिल्ली से बहुत ही कनेक्टेड हैं और बाकी शहरों से भी, तो आप जैसा चाहें वैसे आ सकते हैं। सिलीगुड़ी आने के बाद आपको यहाँ से बस मिल जाएगी जो कि सीधा आपको गैंगटॉक छोड़ देगी। गैंगटॉक में आने के बाद वहाँ बस स्टैंड से आप अपना टैक्सी बुक करके मॉल रोड पे आ सकते हैं, और अगर आप अपने प्राइवेट कन्वेंस से आना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली मॉल रोड तक आ सकते हैं। मॉल रोड पे आपको होटल के अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको बजट होटल्स भी मिल जाएंगे। साथ में साथ यहाँ खाने पीने का बहुत अच्छा है। और ये देखिए नाइट व्यू कितना शानदार है यहाँ का। पहले दिन आप यहाँ लोकल में घूम सकते हैं, जिसके लिए आपको टैक्सी बुक करनी होगी। टैक्सी वाले पहले से ही आपको लिस्ट ऑफ पॉइंट्स दे देते हैं जहाँ वो घुमाएंगे, जिनमें मेजरली होता है गणेश टॉक। ये भगवान गणेश जी का मंदिर है पहाड़ियों के ऊपर, जो थोड़ी सीढ़ियाँ चढ़ के जाना होता है। दूसरा रांका मॉनेस्ट्री है जो कि बुद्धिस्टों का है और यहाँ पे बहुत सारे बुद्धिस्ट बुद्धिज़्म की प्रैक्टिस करते हैं। तीसरी जगह है हनुमान टॉक, जो कि फौजियों द्वारा मेंटेन किया जाता है और ये काफ़ी ऊंचाई पे है, तकरीब सौ सीढ़ियाँ कुछ चढ़नी पड़ती हैं। इसके अलावा हिमालयन ज़ू है जहाँ पे आपको रेड पांडा देखने को मिल सकता है। और लास्ट में आपको ले जाएंगे बॉटनिकल गार्डन, जहाँ पे आप बहुत सारे फूलों को देख सकते हैं। अगले दिन आप Nathula Pass के लिए निकल सकते हैं, जिसके लिए आपको टैक्सी बुक करानी पड़ेगी। इस टूर में आपको पूरा दिन लग जाएगा, जिसमें आप Nathula Pass जाएंगे, रास्ते में आपको शोंगमोर लेक मिलेगा जहाँ पे याक मिलने वाला है, और उसके आगे एक हरभजन स्मारक भी हैं जो कि एक बहुत पुराने फौजी के नाम पर हैं। तो चलिए दिखाते हैं आगे का रास्ता कैसा होने वाला है और हम किस तरह से जाएंगे, कैसा मौसम होगा।
ये देख रहे हैं आप सिक्किम के पहाड़, ये देखिए, ये देखिए वैली का नज़ारा, वो देखिए वहाँ पर। तो अब हम पहुँच चुके हैं Nathula Pas, जो कि हमारा इंडिया चाइना का बॉर्डर है और साथ ही दूसरी तरफ लगता है तिब्बत। यहाँ सिक्योरिटी रीज़न की वजह से हम कैमरा ऊपर ले जा नहीं सके, इसलिए हम आपको नहीं दिखा सकते कि वहाँ से चाइना और तिब्बत कैसा दिखता है। लेकिन जब आप वहाँ जाएंगे तो आप खुद ये विटनेस कर सकते हैं। दोस्तों, साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि जो लोग यहाँ से सफ़र करते हैं कैलाश मानसरोवर के लिए यात्रा जो जाती है वो यहीं से जाती है और यहीं पे गेट है तिब्बत की तरफ, जो कि चाइना ऑक्यूपाइड एरिया है, और यहीं से हम एंट्री लेते हैं तिब्बत में एंड थ्रू चाइना हम जाते हैं कैलाश मानसरोवर की यात्रा पे। यहाँ से वापस gangtok जाते हुए आपको रास्ते में मिलेगा हरभजन स्मारक, जो कि एक शहीद फौजी के नाम पे है। ये आप वहाँ का एक सीन देख सकते हैं। चलिए अब इसके आगे का सफ़र करते हैं gangtok की तरफ, जहाँ रास्ते में हम जाने वाले हैं शॉनमॉग लेक, जो कि एक छोटा सा लेक है। लेक के पास आपको बहुत से याक भी मिल जाएंगे, जो कि याक वाले आपको उस पर बैठने की अनुमति दे सकते हैं और उस पर अपनी फ़ोटो भी खिंचवा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे का रास्ता कैसा होने वाला है। ये हम पहुंच चुके हैं शॉनमर्ग लेक। आप देख सकते हैं इस पानी को, पूरा आसमान, पूरी इमेज इतनी क्लियर, इतना क्रिस्टल क्लियर पानी है यहाँ पे, क्या कहना। पानी बहुत ही साफ़ सुथरा है और बहुत ही अच्छे से मेंटेन किया हुआ है इस लेक को। साथ ही साथ यहाँ पे जो याक है वो अलग ही है। ये याक आपको जनरली नॉर्थ इंडिया या कहीं और नहीं मिलेगा, या तो ये लद्दाख में मिल सकते हैं या फिर ये सिक्किम के इन पहाड़ियों पे मिलते हैं।
रास्ते में वापस जाते हुए आपको ये अद्भुत नज़ारा मिलेगा। आप इन पहाड़ियों को देख सकते हैं। ये पहाड़ी है कंचनजंगा की चोटियाँ, जो कि आपको यहाँ सिक्किम गैंगटॉक से इजीली दिख सकता है अगर बादल ना हो तो। अब हम पहुँच चुके हैं और ये शाम हो चुकी है। ये शाम का नज़ारा देखें पूरे गैंगटॉक का। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नई ट्रिप के साथ किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। अगर आपको हमारा दिया हुआ कंटेंट अच्छा लगा हो तो हमें लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी नई वीडियो जल्द से जल्द मिल सके।